आज की इस वीडियो में बात करेंगे B A B S C B com के 4th semester के को करिकुलर यानी कि अनिवार्य प्रश्न पत्र के एम सी क्यू टाइप के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में, जो आपका फोर्थ यानी कि चतुर्थ सेमेस्टर में को करिकुलर सब्जेक्ट का पेपर होने वाला है। इसका नाम है physical education and yoga और हिंदी में बोलते हैं शारीरिक शिक्षा एवं योग। तो जितने भी क्वेश्चन होते हैं एमसीक्यू बेस पे आते हैं, आप सभी को मालूम है कि आपने हर सेमेस्टर में परीक्षा दी ही, सेकंड में दी है, थर्ड में दी, फर्स्ट में भी दी है, तो इसमें भी देना होगा, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं हम क्वेश्चन आंसर की ओर। तो आज की इस वीडियो का जो पहला प्रश्न है कि पूर्व वैदिक काल में शारीरिक शिक्षा से संबंधित क्रियाएं थी, कौन सी थी, ये आपको बताना है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, पूर्व वैदिक काल में शारीरिक यानी कि Physical Education से संबंधित जो प्रोसेस थे वो था घुड़सवारी भी था और तीरंदाजी भी थी और निशानेबाजी थी। इसलिए सही उत्तर उपयुक्त में से सभी हो जाए, क्योंकि ये सब आपको Physical Education के अंतर्गत आता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि स्वतंत्रता से पूर्व शारीरिक शिक्षा दी जाती थी विद्यालयों में, परिवारों में, अखाड़ों में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो स्वतंत्रता से पहले जो है शारीरिक शिक्षा यानी कि जो फिजिकली एजुकेशन का जो नॉलेज है, ज्ञान है, वो सिर्फ और सिर्फ अखाड़ों में दिया जाता था बस, ठीक है। देन उसके बाद अब विद्यालय में भी दी जाती है, परिवार में भी दी जाती है, ताकि हर इंसान अपनी बॉडी से, शरीर से परफेक्ट रहे, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि शारीरिक शिक्षा आयोग ने शारीरिक शिक्षा को मान्यता किस सन में दी थी? जो आज आप पढ़ रहे हैं physical education and yoga, ठीक है, या फिर शारीरिक शिक्षा है Physical Education, इसकी जो मान्यता है वो कब दी गई थी, किस सन में? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, सन 1881 में दी गई, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि प्रागैतिहासिक काल में मनुष्य शारीरिक शिक्षा का प्रयोग करता था किस चीज़ के लिए? तो पहले के समय में मनुष्य शारीरिक शिक्षा का जो प्रयोग करता था वो करता था भोजन एवं रक्षा हेतु, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारत के प्राचीन इतिहास के किस काल को शारीरिक शिक्षा का स्वर्ण यानी कि गोल्ड, ठीक है, टाइम या फिर काल कहा जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, महाकाव्य काल को स्वर्ण काल कहा जाता था। अगला कि महाभारत काल में रंग स्थल का प्रयोग होता था। महाभारत में रंग स्थल का प्रयोग होता था किस चीज़ के लिए? तो ध्यान रखेंगे, इसका प्रयोग होता था मानव द्वंद्व युद्ध के लिए। सही जवाब इसका आ नंबर होगा। अगला है क्वेश्चन कि Y M C A college of physical education की स्थापना कब हुई थी, किस सन में हुई थी और कहाँ हुई थी, ऐसा भी प्रश्न हो सकता है। तो ध्यान रखेंगे Y M C A college of physical education की जो स्थापना है, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, वो हुई थी मद्रास में, वो भी सन 1920 में। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। इस प्रश्न से दो प्रश्न के उत्तर क्लियर होते। पहला तो स्थापना कहाँ पर हुई थी, तो आप डालेंगे मद्रास। अगर क्वेश्चन आ जाए किस सन में हुई थी, कब हुई थी, तो आप डालेंगे 1920। तो आप लोगों के लिए प्लस पॉइंट है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि इंदिरा गांधी शारीरिक शिक्षा एवं खेल विज्ञान संस्थान स्थित है कहाँ पर?
तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न प्रस्तुत है आप लोगों के समक्ष। तो इंदिरा गांधी, ठीक है, इंदिरा गांधी शारीरिक शिक्षा एवं खेल विज्ञान संस्थान जो है वो नई दिल्ली में है। The number सही जवाब होगा। अगला कि इंदिरा गांधी शारीरिक शिक्षा एवं खेल विज्ञान संस्थान स्थापित हुआ था किस सन में? तो ये हुआ था, ध्यान रखेंगे, उन्नीस सौ सतासी में। The number सही जवाब होगा। ठीक है, और वीडियो को पूरा देखते रहिएगा आप लोग, स्किप मत करिएगा। वीडियो के बीच में या फिर वीडियो के लास्ट में कभी मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया ट्रिक बताने वाला हूं कि आप अपने एग्जाम की कम भी तैयारी करके आप फिजिकल एजुकेशन यानी कि इस Co-Curricular सब्जेक्ट में अच्छे खासे कैसे नंबर ला सकते हैं, और बहुत ही हंड्रेड परसेंट वर्किंग और धमाकेदार ट्रिक है जो कि आपके बहुत ही काम आएगी। ठीक है, पहले क्वेश्चन देख लेते फिर बताएंगे। ठीक है, अगला प्रश्न है कि राजकुमारी अमृत और कौर स्पोर्ट्स स्कीम किसने प्रारंभ की थी? तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। राजकुमारी अमृत कौर ने इसकी शुरुआत की थी, प्रारंभ किया था, इसको ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा खेल विश्वविद्यालय है, मतलब कि कौन सा खेल जो है वो विश्वविद्यालय ही है। ठीक है, तो नागपुर विश्वविद्यालय, गुरु नानक देव विश्वविद्यालय, लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय, कौन सा सही होगा? तो सही जवाब इसका होगा ऑप्शन नंबर सा। ठीक है, लक्ष्मी राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय जो है वो खेल विश्वविद्यालय है, ध्यान रखेंगे, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादातर मतलब कि खेल का मतलब बहुत सारे अलग-अलग टाइप के जो खेल होते हैं वो खिलाए जाते, मतलब कि लोगों खेलते हैं और उसको समझते हैं और लर्न करते हैं। अगला क्वेश्चन है कि राजकुमारी अमृत कौर कोचिंग स्कीम किस सन में शुरू की गई थी? तो सही जवाब इसका हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, सही जवाब होगा बा नंबर सन उन्नीस सौ तिरपन में शुरू की गई थी। बहुत ही हाई लेवल क्वेश्चन है। अगला कि Neta Subhash ji institute of sports की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ इकसठ में किसके द्वारा की गई थी? तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है भी, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आ नंबर यानी कि के एल श्रीमाली के द्वारा की गई थी। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि नेता सुभाष इंस्टीट्यूट कहाँ पर स्थित है? तो ध्यान रखेंगे ये स्थित है पटियाला में, तो पटियाला आप लोगों को मालूम है कहाँ है। ठीक है, अगला कि शारीरिक शिक्षा परामर्श बोर्ड का गठन किया गया था राष्ट्रीय स्तर पर, मंडलीय स्तर पर, राज्य स्तर पर, जिला स्तर पर। तो शारीरिक शिक्षा परामर्श बोर्ड का जो गठन है वो राष्ट्रीय स्तर पर किया गया था, सही जवाब आ नंबर होगा। अगला कि नेशनल फिटनेस कॉर्प्स, ठीक है, नेशनल फिटनेस कॉर्प्स कब प्रारंभ किया गया था? तो ध्यान रखेंगे इसकी जो शुरुआत है वो सन उन्नीस सौ पैंसठ में हुई थी, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला कि लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा कॉलेज के प्रथम प्रिंसिपल का नाम क्या था? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है, तो ध्यान रखेंगे उनका नाम था पी एम जोसेफ, सही जवाब सा नंबर। अगला है कि नेता सुभाष चंद्र जी राष्ट्रीय खेल संस्थान पटियाला की स्थापना किस सन में की थी या फिर कब हुई थी? तो सही जवाब आपको ध्यान रखना है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इसकी जो स्थापना है सात मई उन्नीस सौ इकसठ को की गई थी, बा नंबर सही जवाब होगा। अगला कि लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा कॉलेज कहाँ पर स्थित है? तो ध्यान रखेंगे ये जो स्थित है वो ग्वालियर में स्थित है। तो ग्वालियर भी आप लोगों को मालूम कहाँ पर आता है, एमपी में आता है ना। अगला क्वेश्चन है कि government women's college of physical education कहाँ स्थित है? ठीक है, तो government women's college of physical education जो स्थित है ये है इलाहाबाद में। सही जवाब इसका सा नंबर होगा। अगला कि भारतीय खेल प्राधिकरण एस ए आई का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो भारतीय खेल प्राधिकरण का मुख्यालय जो स्थित है वो नई दिल्ली में है। सही जवाब आ होगा। अगला है कि राष्ट्रीय कोचिंग योजना कब प्रारंभ हुई? तो राष्ट्रीय कोचिंग योजना की जो शुरुआत है या फिर प्रारंभ है ये ठीक है, शुरू की गई थी सन उन्नीस सौ तिरपन में। सही जवाब सा नंबर होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि भारतीय खेल प्राधिकरण की स्थापना कब हुई थी? तो ये आप सभी को भी मैंने बताया है, सही जवाब इसका आप लोग को मालूम है ना। सही जवाब क्या होगा? भारतीय खेल प्राधिकरण एस ए आई स्थापना हुई थी, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी, ध्यान रखेंगे, उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। और कहाँ पर हुई थी बताइए? नई दिल्ली में हुई थी। ठीक, मुख्यालय कहाँ, इसका मुख्यालय जो है वो नई दिल्ली में है और इस, इसकी जो स्थापना है वो सन उन्नीस सौ चौरासी में की गई थी। इस बात को ध्यान रखेंगे, सा नंबर सही जवाब होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खेल कूद से संबंधित अस्थायी जांच समिति का गठन कब किया गया था? तो इस चीज़ का जो गठन है सन उन्नीस सौ अट्ठावन में किया गया था, इसलिए इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा बा नंबर। अगला प्रश्न है कि केंद्र सरकार द्वारा अखिल भारतीय खेल समिति का गठन किया गया था किस सन में? तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है, ध्यान रखेंगे। ठीक है, तो केंद्र सरकार द्वारा अखिल भारतीय खेल समिति का गठन किया गया था सन उन्नीस सौ चौवन में, ध्यान रखेंगे, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि शारीरिक शिक्षा के क्षेत्र में एकमात्र विश्वविद्यालय कौन है? तो शारीरिक शिक्षा के क्षेत्र में मात्र एक विद्यालय है, उसका नाम है लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा संस्थान या फिर इंस्टीट्यूट, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि national plan of physical education and ठीक है रिक्रिएशन तैयार किया गया है कहाँ पर या फिर किसने तैयार किया है? तो ध्यान रखेंगे, इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर the, central advisory board of physical education ने इसका, इसको तैयार किया है, ध्यान रखेंगे। अगला है कि नेशनल फिटनेस कोर उन्नीस सौ उनसठ के अध्यक्ष कौन थे? तो नेशनल फिटनेस कोर के उन्नीस सौ उनसठ के अध्यक्ष जो थे उनका नाम है हृदयनाथ कुंजरू। ठीक है, सही जवाब बा होगा। अगला प्रश्न है कि Lakshmibai national college of physical education को डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा कब दिया गया, किस सन में दिया गया? तो ध्यान रखेंगे, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, सन उन्नीस सौ में दिया गया था। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय राष्ट्रीय शारीरिक निपुणता आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था, या फिर क्वेश्चन हो सकता है कि नेशनल फिजिकल एफिशिएंसी ड्राइव योजना कब प्रारंभ हुई। तो ध्यान रखेंगे इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, उन्नीस सौ उनसठ में इसकी शुरुआत हुई थी। अगला प्रश्न है कि खेल प्रतिभा खोज छात्रावृत्ति योजना कब प्रारंभ हुई? तो ध्यान रखेंगे इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सन उन्नीस सौ इकहत्तर से सॉरी उन्नीस सौ सत्तर और इकहत्तर के बीच में प्रतिभा खोज छात्रावृत्ति योजना की शुरुआत हुई थी। अगला है कि राष्ट्रीय खेल संस्थान पटियाला की स्थापना कब हुई थी? तो ध्यान रखेंगे राष्ट्रीय खेल संस्थान पटियाला की जो स्थापना है बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसकी स्थापना जो हुई थी उन्नीस सौ इकसठ में हुई थी, सही जवाब बा होगा। अगला क्वेश्चन है कि नई राष्ट्रीय खेल नीति की घोषणा किस सन में हुई थी? तो नई राष्ट्रीय खेल नीति की जो घोषणा है वो की गई थी, ध्यान रखेंगे ग्यारह सितंबर 2001 को। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस खेल में लोना दिया जाता था है, ठीक है, तो इन ऑप्शनों में से कौन सा सही जवाब होगा? तो ध्यान रखेंगे कबड्डी में लोना दिया जाता है, इसलिए सही जवाब इसका का नंबर हो जाएगा। अगला कि कबड्डी खेल का उद्भव किस देश में हुआ था, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। या फिर क्वेश्चन हो सकता है कि कबड्डी खेल सर्वप्रथम किस देश में खेला गया, बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन आपको जानना भी चाहिए, अगर आप आ, आप शायद अभी तक जानते भी नहीं रहे होंगे। तो ध्यान रखेंगे सही जवाब बा होगा भारत में सर्वप्रथम जो कबड्डी है इसकी जो शुरुआत है या जो खेल है ये खेला गया था कहाँ पर, भारत देश में, ठीक है, एक मिनट एक मिनट, हाँ भारत देश में, ठीक है, सही जवाब बा होगा। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय कबड्डी संघ की स्थापना किस सन में हुई थी? तो भारतीय कबड्डी संघ की जो स्थापना है वो सन उन्नीस सौ बावन में हुई थी। सही जवाब इसका बा नंबर होगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न बता रहे हैं, प्रश्न आपकी परीक्षा में उम्मीद है कि फंसेंगे। अगला है कबड्डी टीम में अतिरिक्त खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो अतिरिक्त खिलाड़ियों की जो संख्या होती है ध्यान रखेंगे वो होती है पाँच। सही जवाब सा नंबर होगा। अगला प्रश्न है कि कबड्डी के मैदान में अंतिम रेखा से बोनस लाइन की दूरी कितनी होती है? तो ये जो दूरी होती है ये होती है वन पॉइंट फिफ्टी मीटर, ठीक है, सही जवाब सा होगा। अगला कि महाराष्ट्र एवं मध्य प्रदेश में कबड्डी को किस नाम से पुकारा जाता है? तो आज जान लीजिए कबड्डी को महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में बोला जाता है हू तूतू, ठीक है, हू तूतू बोला जाता है। द नंबर सही जवाब। अगला है कि पुरुषों के लिए कबड्डी मैच का समय कितना होता है, ठीक है, एक पारी खेलने के लिए कितना समय मिलता है, ठीक है। तो पुरुषों के लिए कबड्डी मैच का मतलब कि एक पारी का मतलब ये होगा कि एक दोनों तरफ को मिला के, ठीक है। तो पुरुषों के लिए कबड्डी मैच का जो समय है ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, जो ऑफिशियली अनाउंसमेंट किया गया है वो है चालीस मिनट। सही जवाब दा होगा, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि कबड्डी में लोना के कितने अंक होते हैं? तो कबड्डी में लोना के जो अंक होते हैं उनकी संख्या बताना है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है आप सभी के लिए, ठीक है। कबड्डी में लोना के जो अंक होते हैं आ, वो होते हैं टोटल दो। बा नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे। ओके, अगला प्रश्न है कि कबड्डी में खेलने वाले खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो कबड्डी में खेलने वाले खिलाड़ियों की जो संख्या होती है वो होती है सात। सही जवाब होगा आ नंबर। ठीक है, कबड्डी में खेलने वाले खिलाड़ियों की जो संख्या है वो होती है सात। ठीक है, कितने होते हैं? सात। ठीक है, तो ये सात कोर्ट में होते हैं, बाकी पांच जो होते हैं वो रिजर्व में होते हैं। तो टोटल की बात किया जाए तो रिजर्व को लेकर हैं तो सात पाँच बारह हुए, ऐसे ही कोर्ट को लेकर तो सात ही होते हैं। ठीक है, अगला कि कबड्डी के मैदान का आकार होता है कैसा? तो कबड्डी जहाँ पर होती है, ठीक है, उस मैदान का जो आकार है ध्यान रखेंगे वो आयताकार होता है। क्या होता है? आयताकार होता है। सा नंबर सही जवाब। अगला कि कबड्डी के मैदान में केंद्रीय रेखा से स्पर्श रेखा की दूरी कितनी होती है? तो कबड्डी के मैदान से केंद्रीय रेखा और स्पर्श रेखा की जो दूरी है वो होती है, ठीक है, तीन दशमलव पच्चीस मीटर। सही जवाब बा होगा, three point two five metre. और अगला प्रश्न है कि महाभारत काल में कबड्डी को किस नाम पे जानते थे? तो महाभारत काल के समय में कबड्डी को किस नाम पे जाना जाता था? तो जान लीजिए आज आप सभी। तो महाभारत में या फिर महाभारत के समय में कबड्डी को जिस नाम से जाना जाता था, ठीक है, वो जाना जाता था एक श्वास के नाम से। सही जवाब बा होगा, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन कि महिलाओं के कबड्डी मैच का समय कितना होता है? तो महिलाओं के लिए कबड्डी मैच का जो समय होता है वो होता है तीस मिनट। ठीक है, और जो पुरुषों का होता है वो चालीस मिनट होता है, इस बात को ध्यान रखेंगे, पुरुषों का चालीस और महिलाओं का तीस। अगला है कि बक लाइन शब्दावली किस खेल से संबंधित है? तो बक लाइन जो शब्दावली है, ठीक है, ये जो है वो कबड्डी, ध्यान रखेंगे किस चीज़ के लिए है, बक लाइन शब्दावली कबड्डी खेल से संबंधित है। सही जवाब इसका हो जाएगा द नंबर, ध्यान रखेंगे। अगला है कि कबड्डी के मैदान में प्रकोष्ठ लॉबी की चौड़ाई होती है कितने मीटर? तो इसकी जो चौड़ाई होती है वो पाँच मीटर होती है। सही जवाब इसका दा होगा, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला है कि कबड्डी के मैदान में पुरुष का आकार होता है, मतलब कि ध्यान से सुन लीजिए कि जहाँ पर पुरुषों की कबड्डी होती है तो उस मैदान का आकार कितने बाई कितने का होता है, तो यही क्वेश्चन पूछ रहा है। यहाँ पर अगर महिला होती तो महिला के जो, जहाँ पर महिलाएं खेलती तो उस मैदान का आकार दूसरा रहता है और पुरुषों के जहाँ पर मैदान होता है वो दूसरा रहता है। ठीक है, तो सही जवाब इसका आपको बताना है। सही जवाब हो जाए कबड्डी के मैदान का आकार जो होता है वो बारह दशमलव पाँच इंटू टेन यानी कि दस मीटर होता है। इसलिए सही जवाब आ होगा, ध्यान रखेंगे। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में करीब करीब मैंने आपको पचास से भी ज़्यादा भी क्वेश्चन और उसके उत्तर बताएं। ज़्यादा लंबी वीडियो हम नहीं खींच रहे हैं ताकि आप लोगों का ज़्यादा समय वेस्ट ना हो, और जो जो भी स्टूडेंट इस वीडियो को कंप्लीट देखे हो तो उनको कुछ ना कुछ तो हेल्प मिलेगी। और एक मैं आपको ट्रिक और टिप्स बता दे रहा हूँ, ध्यान से सुन लीजिएगा। जिस भी प्रश्न का उत्तर आपको नहीं मालूम होगा उसका उत्तर आपको कैसे देना है ये मैं आपको ट्रिक बता दे रहा हूँ, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए आपको इस प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम है, ध्यान से सुन लीजिएगा कि केंद्रीय सरकार द्वारा अखिल भारतीय खेल समिति का गठन कब किया गया, ठीक है, और इसका उत्तर आपको नहीं मालूम है, ठीक है। और लास्ट में जो ऑप्शन आपको दिया जाएगा द नंबर पे, इसमें लिखा उपरोक्त में से सभी या फिर इनमें से कोई नहीं या फिर इनमें से सभी, ऐसा कोई लिखा, तो आपको ध्यान रखना है जितने भी प्रश्न में जितने भी प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम है और उस प्रश्न के लास्ट में उपरोक्त में से सभी, इनमें से सभी या फिर इनमें से कोई नहीं या फिर उपरोक्त में से दोनों ए और बी दोनों, इस तरीके के ऑप्शन है और उसका उत्तर नहीं मालूम, तो आपको वही लास्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, उपरोक्त में से सभी और इनमें से सभी या फिर इनमें से कोई नहीं वाला, ठीक है। ये बहुत ही हंड्रेड परसेंट ट्रिक है और ये आपकी परीक्षा में काम भी करेगी, ये देख लीजिएगा चाहे, ठीक है। और ये पूरी की पूरी पीडीएफ आपको आंसर सहित चाहिए तो आप लोग को हमारे Telegram व्हाट्सएप पे ज्वाइन होकर उस पर मैसेज करना पड़ेगा, तभी आपको मिल पाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में WhatsApp Group का लिंक है, Telegram का भी है, तो व्हाट्सएप पे ग्रुप पे ज्वाइन होने के बाद आप हमें पर्सनल मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें B fourth semester physical education and yoga का पीडीएफ चाहिए विथ आंसर, तो हम आपको पूरी पूरी पीडीएफ सेंड कर देंगे, तो उसमें डेढ़ सौ दो सौ क्वेश्चन और उसके उत्तर सहित मिल जाएंगे, तो आपकी तैयारी हो जाएगी, ठीक है। बाकी ऑल द बेस्ट, जय हिंद।